सो बेसिकली जो भी calcutta university में पढ़ते हैं उनको जो जब एग्ज़ाम फॉर्म फिलअप का नोटिस आया तो उनको बहुत जन को ये समझ में नहीं आया कि अपलोडिंग ऑफ checklist क्या है, provisional checklist जो भी checklist जो दिया हुआ है वो क्या है एक्चुअल में। तो मैंने बहुत जन को बोला कि checklist कॉलेज का काम का है, आप लोग का नहीं है। तो मैं फिर भी बता देता हूँ एक्चुअली checklist होता क्या है। ऑब्वियसली नाम से पता चला एक लिस्ट है, और ये लिस्ट में क्या होता है, ये होता है कॉलेज, जैसे कि university of Calcutta हर एक कॉलेज को जिस उसके अंदर जो जो कॉलेज है सबको बोलता है कि अपना आप लोग checklist मुझे सबमिट करिए। और checklist में वो होता क्या होता है वो मैं बताता हूँ आप लोग को। checklist में हर एक बच्चा का नाम होता है जो लोग एलिजिबल है semester वन देने के लिए, मतलब पर्टिकुलर जो एग्ज़ाम देने के लिए, ठीक है, जो जो एलिजिबल है। तो checklist में जो वो checklist में अगर आपका नाम है मतलब आप एग्ज़ाम दे रहे हो, वो मतलब आप पूरे तरह से एलिजिबल है, आप तभी आपका एडमिट कार्ड होगा। अगर आप उस अगर आपका checklist में नाम नहीं है मतलब आप नहीं दे रहे हो, तब आपको कॉलेज से बात करना पड़ेगा कि अरे आपका रजिस्ट्रेशन कुछ प्रॉब्लम हुआ या कुछ भी हुआ, तो ठीक है। तो यही होता है checklist में। कॉलेज हर एक कॉलेज अपना अपना नंबर ऑफ स्टूडेंट कौन कौन इस साल एडमिशन लिया है, फिर जो जो एलिजिबल है, इंटरनल पास हुआ है, जिसका अटेंडेंस ठीक ठाक है, बट इस साल तो अटेंडेंस का कुछ ऐसा मैटर नहीं करता, इंटरनल्स भी ऑनलाइन ही हो रहा है तो उतना कोई फेल नहीं होगा। फिर भी बोल दे रहा हूँ ऐसा होता है checklist में, जो जिस जिसका नाम रहेगा वो लोग ही एलिजिबल होते हैं, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल ये गोयनका कॉलेज का साइट है, यहाँ पे मुझे पास्ट पिछले ईयर का मुझे जो देख सकते हो फेब पच्चीस इक्कीस का कुछ checklist है, ठीक है। तो यहाँ से मुझे प, तो बता पाऊँ क्योंकि बहुत जन को लगेगा कि ठीक बोल रहे हैं या नहीं। तो checklist है, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं कोई भी इसमें चेक ये checklist अपलोड किया हुआ है इसमें, ठीक है, अपलोड किया हुआ तो मैं बता देता हूँ। जैसे ही ये स्कैन किया तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे डायरेक्टली प्रोविजनल लिस्ट दिया हुआ है calcutta university के नाम पे, और सारा बच्चा का नाम दिया हुआ है, जितना मतलब बहुत सारा पीडीएफ था इनफैक्ट इसमें। तो हर एक पीडीएफ में जैसे कि इसमें किस यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है certified that all candidate in the above list are eligible to appear semester 1 examination as per relevant relevant regulations and have fulfilled other criteria for their candidature and are forwarded for enrollment in the aforesaid examination. तो इससे साफ साफ पता चला जिन जिन का ये यही इसी को checklist बोलते हैं, जहाँ पे आपका नाम, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, गार्जियन नेम, क्या क्या सब्जेक्ट आप लिए हो, हर एक चीज़ दिया हुआ रहेगा उसमें आपका, और कौन कौन इलेक्टिव है, बंगाली, इंग्लिश सब कुछ दिया रहेगा। checklist से आपका ये पता चलता है कि आप एलिजिबल हो या नहीं। इसलिए बहुत जन को अभी तो रजिस्ट्रेशन नंबर भी नहीं मिलना, तो वेट कर लो, checklist में नाम आ गया वो checklist तुमको कॉलेज प्रोवाइड कर देगा, ठीक है। तो वो नाम आ गया तो डेफिनेटली तुम एग्ज़ाम दे रहे हो। तो अब तो समझ ही हो checklist होता है क्या है। checklist में वो जि, जिन जो जो कैंडिडेट सक्सेसफुली एलिजिबल हैं, जो एक और देख लो इसमें भी वही चीज़ है, मतलब साफ साफ लिखा है जिन जिन का नाम इस checklist में है जिन जिन का नाम इस checklist में है वो सारे बच्चे एलिजिबल है semester वन एग्ज़ाम देने के लिए। सारे क्राइटेरिया फुलफिल किए। मतलब क्राइटेरिया क्या होता है, अटेंडेंस होता है, इंटरनल पास होता है, यही होता है। इंटरनल पास किया हो तो नाम आएगा, अटेंडेंस तो इस बार है नहीं क्योंकि online exam में अटेंडेंस का क्या महत्व, उतना कोई महत्व नहीं है, ठीक है। तो ये है, मैं I hope so आप लोग checklist का मतलब अच्छे से समझ गए हो, ठीक है। और यहाँ पे जानबूझ के प्रोविजनल दे दिया जाता है कि बाद में कि ऐसे डेफिनेटली कभी चेंज नहीं होता, बाई चांस कभी-कभी चेंज हो जाता है, तो इसलिए प्रोविजनल है, ये फाइनल नहीं है, बट यही मेन लिस्ट है। आप लोग को इसी में नाम आ गया मतलब आप दे रहे हो, मतलब इन शॉर्ट checklist में नाम आया, आप एलिजिबल हो, ठीक है। I hope so आप लोग को checklist का मतलब पता चल गया होगा। और कुछ भी चीज़ एनी इंक्वायरी चाहिए आप कमेंट में ज़रूर बताओ, डेफिनेटली उसके बारे में वीडियो या फिर इन्फॉर्मेशन आपको आपके साथ शेयर करूँगा। So thank you so much.